आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर बिहार में टक्कर कांटे की इस बार मानी जा रही है। एक तरफ इंडिया गठबंधन है तो दूसरी तरफ NDA गठबंधन, और कौन प्रत्याशी इस चुनावी माहौल में अखाड़े के मैदान में कौन जीत पाएंगे, कौन मैदान को मार ले जाएंगे, सबकी नज़रें हैं। और नज़र के साथ साथ राजनीतिक पार्टी के जो मुखिया हैं वो भी काफ़ी टोल मटोल कर प्रत्याशी अपने अखाड़े में या कहें कि लोकसभा के चुनावी मैदान में भेजने का काम कर रहे हैं। और जिस तरीके से लालू यादव अपने अलग स्टाइल और अंदाज के लिए जाने जाते हैं, अपने पहलवानों को जिस तरीके से चुनावी मैदान में उतारते हैं वो हमेशा चर्चा का विषय बना रहता है। लेकिन लालू यादव ने जिस तरीके से अपने पार्टी की तरफ से 22 प्रत्याशियों को मैदान में उतार दिया था, इस बात की सूचना भी जारी कर दी गई थी। लेकिन एक सीट सिवान, यानी कि जहां से शहाबुद्दीन सांसद रहे थे, Siwan Loksabha सीट लालू यादव, जहां पर उन्नीस सौ छियानवे से लगातार राजद का कब्जा भी रहा है, उस सीट को लेकर लगातार असमंजस की स्थिति थी, ओह-पोह की स्थिति बनी हुई थी कि क्या लालू यादव इस लोकसभा सीट पर प्रत्याशी नहीं देंगे। जिस तरीके से Awadh Biharichoudhary लगातार लोकसभा क्षेत्र सिवान में घूम रहे थे, प्रचार कर रहे थे, लोगों से बातें कर रहे थे, तो दूसरी तरफ Heena Shahab ने निर्दलीय चुनावी मैदान में आने का फैसला कर लिया है, ऐलान कर लिया है। उसके बाद से लगातार चर्चाएं हो रही थी कि क्या लालू यादव अपने पूर्व बाहुबली नेता शहाबुद्दीन की पत्नी को समर्थन दें, क्या उनको जो है मौन रूप से या कहें कि निर्दलीय प्रत्याशी को अपेक्षित रूप से समर्थन देने का ऐलान कर दिया है। लेकिन तमाम बातों पर से अब पर्दा साफ साफ हट गया। इस तस्वीर को देख लीजिए आप, किस तरीके से लालू यादव Awadh Biharichoudhary को सिंबल बांटते हुए नजर आ रहे हैं। अब सिवान में Awadh Biharichoudhary आईएनडीआई गठबंधन की तरफ से प्रत्याशी हैं, तो दूसरी तरफ NDA गठबंधन की तरफ से विजय लक्ष्मी, जो कि रमेश कुशवाहा की पत्नी है, अभी से कुछ दिन पहले तक रमेश कुशवाहा उपेंद्र कुशवाहा के साथ नजर आ रहे थे, लेकिन आनन फानन में उन्होंने जदयू की सदस्यता ली और जदयू ने उनकी पत्नी को सिवान से चुनावी मैदान में उतार दिया है। तो अब मुकाबला पूरी तरीके से त्रिकोणीय है। सबसे बड़ा सवाल, सबकी नजरें होंगी Heena Shahab पर, साथ ही साथ वोटरों जो शहाबुद्दीन के वोटर रहे, समर्थक रहे, जिस तरीके से उत्साह दिखता है सोशल मीडिया पर राजद के खिलाफ गुस्सा, नाराजगी और खास करके शहाबुद्दीन परिवार को दरकिनार करने के जो कमेंट आते हैं, नाराजगी आते हैं, और साफ-साफ कहा जाता है कि वह वही शहाबुद्दीन हैं जिन्होंने मरते दम तक राजद को नहीं छोड़ा, लेकिन उनके जाते ही लालू परिवार ने Heena Shahab और शहाबुद्दीन के परिवार से कन्नी काट ली है, किनारा कस लिया है और उसकी नाराजगी आमतौर पर सोशल मीडिया पर आप सुनते रहें, देखते रहें। कई समर्थक खुलेआम मीडिया में भी आकर बोलते हैं। लेकिन अब चुनावी मैदान में क्या कुछ होगा, क्या इस त्रिकोणीय मुकाबला में क्या राजद को कोई भारी नुकसान होने वाला है? Awadh Bihari चौधरी की बात करें तो वर्तमान राजनीति की बात करें तो कुछ महीने पहले तक बिहार विधानसभा के अध्यक्ष हुआ करते थे, लेकिन ये Awadh Bihari चौधरी वही हैं जो एक जमाने में सिवान में, सारण में शहाबुद्दीन के काफ़ी खास नेताओं में गिनती होती थी, खास नेताओं में इनकी शुमार होती थी। लेकिन वक्त और हालात के बाद Heena Shahab के सामने Awadh Bihari चौधरी चुनावी मैदान में आ गए हैं। अब देखना होगा सिवान की जनता कितना कुछ Awadh Bihari पर विश्वास करती है या फिर कहें कि Heena Shahab राजद को डैमेज करने में कामयाब हो जाएगी। तो दूसरी तरफ NDA प्रत्याशी विजय लक्ष्मी क्या इस दोनों के लड़ाई में जीत पाने में सफल हो पाएंगी? तमाम तरह के सवाल, तमाम तरह के चर्चाएं हैं। लेकिन Siwan Loksabha क्षेत्र जो राजद परिवार के लिए काफ़ी मुश्किल फैसला लेने के लिए बनी हुई थी, अब उस पर से पूरी तरीके से पर्दा साफ हो गया है। अब सवाल होगा कितना कुछ इस परिणाम के बाद ही पता चल पाएगा। आप अपनी प्रतिक्रिया क्या रखते हैं Siwan Loksabha क्षेत्र को लेकर, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।